दोस्तों नमस्कार, मैं सुभाश फिर से एक नव एपिसोड में आप सभी कहर्दिक स्वागत करता हूँ तो आज हम सिखेंगे अपने घर के पालतू पशोओ के गले में बादने के लिए सुन्दर डिजाइनर गुंगरू की माला किस तरह से त्यार करनी है इससे देखा चाहिए तो पहले भी अलग-अलग साइस के गुंगरू की या फिर अलग-अलग डिजाइन में माला किस तरह से त्यार करनी है वो हमने सिखा हुआ है जिनकी लिंग उपर देखे राइट कॉर्णर में और नीचे डिस्क्रिप्शन दोनों जगह दे रखे आपको जहां भी सुएदा हो जाकर देख सकते हो बढ़िया से सीख सकते हो तो चलिए इस एपिसोड में बगेर दे रखे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज की घुमर की माला किस तरह से तैर करने है तो सबसे पहले लेते हैं रस्या आप देख सकते हो दोस्तों आज हमें रस्यों के चार पिस के आउश्रता पड़ेगी अब इसके साइज के बारे हम बात करें तो हर एक पिस की मोटाई है तीन एमेम और हर एक पिस की लंबाई है छे फीट इससे के साथ हमें चाहिए घुमरू अब मार्केट में अलग-अलग साइज के या फिर अलग-अलग क्वाल्टिक घुमरू है मेरे पाट जो गुमरू है ये पितल के और जो ब्रास के घुमरू है इसका आवाज आप सुन सकते हो काफी ज़्यादा आवाज है बुनाई शुरू करने से पहले रस्य के चारोप इसको इस तरह से डबल कर लेना है डबल करने के बाद जिस तरफ इस टाइप का हिस्सा आएगा उस तरफ से बनाएंगे सुन्दर डिजैनर बुनाई करके एक चोटा सा लूप लूप हमने पहले भी बहुत सारे एपिसोड के अंदर सिखा हुआ फिर भी ग्रिमांडर के तोर पे देख लिजे द्याल से देखे गोर से सुने विलियो को स्किप ना करे तो आप देख सकते हो रसी का जो सेंटर है जो मद्य है इमने हम मारकर से मार्किंग करके आपको समझने कुशिश कर रहा हूँ आप करना है मारकर से थोड़ा पीछे यहां से हम बुनाई शुरू करेंगे इस तरफ तो क्या हो जाएगा बुनाई इन दोनों रस्यों जो इससे बने इसके बीचों बीच आ जाएगे तो सबसे पर लिया नॉर्मल दागे से बादने के बाद आप शुरू करते हैं बुनाई कैसे करना है सबसे पहले दोनों रस्यों को जोड़ियों में अलग कर देना है अलग क इसी सिक्वेंस को आखर तक करते रहा है जब तक अपने लूप की बुनाई पूरी नहीं होती दुबारा दाहिने गरसी पाय के दोरस्यों के बीच में से और दाहिने पकड़ लेनी तो इसी तरह से हम उसको फटा पड़ बुनाई कर लेते हैं तो लीजे दोस्तों छोटे आ करके लूप की बुनाई पूरी हो चुकी है हमने दोनों इससे आपस में नौर्मल दागे से बांद दे हैं अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बीच वाली बुनाई और इसके बीच को गुंगरू किस तरह से सेट करने हैं उससे पहले हमें इस लूप को कही बुढ़िया से टांग देना है जिससे क्या होगा हमें बुनाई करने में आसानी हो जाएगी तो देख सकते हैं लूप को हमने एक जगह अटका दिया है और सात्य साथ रस्यों का कलर कॉम्बनेशन भी बना लिया है अब बढ़ते आगे और देखते हैं इस उसके दो रसी ऊपर से और बचवी रसी के नीचे से इस टाइप से बुनाई शुरू करने है जिस तरफ तीन रसी थी अब चार हो चुकी है यहाँ भी क्या करना है जो सबसे बाहर के रसी एक रसी के नीचे से दो रसी के ऊपर से ऐसे पकड़ लेना है ठीक है काफी आसान त करने कि दुबरा दही not दरब कि सबसें बाहर तेस ए हो गया अब दुबरा आतें बाइस तरफ से एक रस्टी के निचे से 2 के उपर से और 1 के निचे तरफ से ऐसी उनयाई करना को साथ साथ रस्टि को टाइट करते वे चलना है दूबरा एक के नीचे दो के ऊपर ठीक दोस्तों एक दो स्टेप आगे बढ़ेंगे उसके बाद हम देखेंगे इसके अंदर भूंगुरू कैसे सिट करना है दूबरा एक बार देख लेजे अब इस तरव के बारी है जो सबसे बाहर की रसी एक के ऊपर अगले दो के नीचे और एक के ऊपर से साथ-साथ रसी को टाइट करते चलना है ऐसे तो आपको बीच में दिखाए देगा यहाँ जो बुनाई होते वे जा रही है दूबरा इस तरव ऐसे एक रसी के ऊपर से दो के नीचे तरव से यह तो देख सकते यहाँ बीच में क्रोस टाइप की बुनाई होते भी जा रही है दूबर एक बाद देख लिए बाए तरव के एक के नीचे से अगले दो के ऊपर से और एक के नीचे से उसी तरह से लाल रसी एक के नीचे दो के ऊपर अब गुंगरू किस तरव सेट करना है या फिर गुंगरू किस रसी में सेट करना है ध्यास से दिखे जो ग्रीन रसी उपर दिख रहे है आपको एक ग्रीन रसी एक ग्रीन रसी जितने भी ग्रीन रसी उपर आते रहेगी उनके अंदर गुंगरू सेट करते विचलना है बाद आगे आपको समझ में आजाए गया तो दिखिए इसका आगे वाल ऐसा पखड लिया एक घुम्गुरु लिया गुम्गुरु की इसका डाल दिया गुम्गुरु यहां आ गया है बुनाई का तरीका सेम रहेगा दुबारा लाल को एक के उपर से दो रस्यों के नीचे से और अगले एक के उपर से देखिए इसको भी ऐसे एक के उपर दो के नीचे गुम्गुरु इसके बीच में सेट हो चुका है बढ़िया से सेट करना है जल्दी बाजी नहीं करनी है फिर से इस रस्य को एक के नीचे द चार बार करने के बाद एक सरकल पुरा हो जाता है तो आप देख सकते हो अब यह रसी उपर तरब आ गई इसके अंदर रटकाया एक को खाली छोड़ देना है अब इसके अंदर और गुंगुरु सेट कर लेना है ध्यान से देखना दोस्तों बिल्कूल किसी प्रकर की नहीं हो पुना चाहिने तो क्या होगा या अपस में टक्रा करेंगा आवाज नहीं आएगा फिर से वही आप स्टेप इसको एक के ऊपर दो के निचे और एक के ऊपर तरफ से तो आप देख रहे होगे एक तरफ लाल लाइन चल रही है दुसरे तरफ हरी लाइन चल रही है इसको अपने आखर तक बुनाई करते रहे हैं जब तक आपको ये बेल्ट पुरा नहीं हो जाता तो लीज़े दोस्तों काफी मेनत और समय के बाद माला की बुनाई पुरी हो चुकी है एक बार मैं 4 तरफ से दिखाना चाहूँगा समझाना चाहूँगा देखिए लूप वाला हि इसे बक्री है बेड़े अपने घर का शौन होता है उनकी कलें बादने के लिए अगर आपको ये माला बड़े जानौर के लिए बनाना है तो रस्ती के साहिट जो हमने छे फिट लंबी थी उसको दूगना करना पड़ेगा बारा फिट लगना पड़ेगा और अब जो माला इससा जैसे पिछोले इससे की जो गलो कंबिनेशन या फिर बुनाई का तरिका है सेम बुनाई का तरिका सेम डिजाइन सामने तरफ से बनी हुई बस घुमरुक कारण आपको सकता है समझने में थोड़ी दिक्कत हो जाए साइट का इससा देख लिजे सेम दूसरे तरफ भी देख लिजे बिल्कूल किसी प्रकर का अंतर नहीं है और आखरी में हमने क्या कर दिया जो दो इससे छोड़े बाकी इससे काट कर यहां नॉर्मल गठान से जला कर फिक्स कर दिया है क्योंकि इसको पर हम अगर डिजान गठान लगाते तो समय भी जाता और दूसरा गठान ह इसको काट कर अलग कर दिया दो रस्या छोड़ी बस इस लुप के अंदर इस टाइप से नॉर्मल तरिके से बानने के लिए बाकी कोई खास इसका यह नहीं है तो चलिए आज के लिए बस इतना ही सबसे पहले इस एपिसोड को आखरी तक देखने के लिए सभी को बहुत-ब बेलेकों का दबाकर आल पे जरू क्लिक कीज़े जिससी क्या होगा आने वाले एपिसोड का नोटिफिक्शन आपको समय पे मिलता रहेगा हम जल्दी मिलेंगे नेक्ट एपिसोड में इसी तरह की और एक धासुरोब टेक्निक के साथ तब तक के लिए खुश रहिए मस्तरी और मेरे साथ बोलिए जय जवान जय किसान